जन्सवास कल्याद सिवा समती के सचिप डॉक्टर एलबी सिंग इस समय हमारे साथ जूड़ चुके हैं चिकिस्य सेवाओं के लिए अभी राजिपाल द्वारा इनको महारास्ट में सम्मानित किया जाएगा जन्यवाद आपको प्रादर दरपन निउस पर बहुत बदाई और शुपकामना है जन्यवाद जन्यवाद आप जहीं खुपकामना बदाई हो डॉक्टर जब कैसे इस सफर की शुरुआत की लगाता चिकिस्य सेवा का आपका जो चेतर है लगातार लोग तारिफ कर रहे हैं गरीबों के मसीहा की रूप में जाने जाते हैं आप जी जी मैं अभी गौत रहा है तोडे बिहार में, कि मैं जहां भी गरीब मुदू को, जहां भी सुचना मिलता है वहाँ पर मैंने पहुच करके मैं गरीबों करता हूँ, कलकानी घतनाप को मैं बता दूँ कि कल्ले अजानत में मुदू मुदू सब्धी से पोनाया, एक ठाकुर्णी क बखते कि मैं आपको जो पूरा पूरा एक जो सफर रहा है अब तक, चिकस्ता छेतर में शुरूआत और पेड़ना काहं से मिली आपको? बहुत बहुत ज़ना भ़दा दर दिन रहा है, शुरुषे मैं जोभी करीम धीयूम आते हैं, उनको मैंने आज तक लिए पैसा पार दिया ही नहीं। जी। बहुत बढ़िया इसके पार पैसा रहे या ना रहे जो मेरा तर्म है इसको मैं तर्म से तहले आदा करता हूँ मैं अपना क्योंगी कमाता हूँ उसका 50% क्यों है मैं अपने गरीब और असहाय लोगे क्यों कि छिछ नहों को तरीके से ले रहे हैं क्योंकि पूरे बिहारमें सुर्फ एकमात राप ऐसे डॉक्तर हैं जिसको सम्मान के लिए किए चैन किया गया है और बिहार के लिए पूरे गर्व की बात है किस तरीके से लिएने इस सम्मान को कि स्थमान के लिए बीहार बातियों को तहें दिन एमने बात देता हूं और आप को तलो मैं तहें तिनसे शुक्रिया अदा करता हूं कि अपने आज हमसे आप अपना किंटीबश निकाल पर हम बात देंगे अपने कोशिस चिया महाराष्ट में सम्मान आपको दिया जाना है राजिपाल वहां मौझूद रहेंगे केंद्रिय मंत्रियों की मौझूद्गी रहेगी तो बिहार का एक तरीक से प्रतिनित तो आप वहां करेंगे डॉक्टर एलबी सिंग साब आपको बहुत बहुत बढ़ाई प्राता दर्पन्यूज आपके सम्मान पर गौर्वानमित महसूस करा और पूरे बिहार को गौर्वानमित महसूस कराने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार और बढ़ाई यह हमारे साथ डॉक्टर एलबी सिंग थे पूरे विहार को गौर्वानमित महसूस कराया है और महरास्त में राज्यपाल और कई केंद्री मंत्यों की मौझूद्गी में एक मात्र ऐसे डॉक्टर हैं जिनका चैन किया गया इस सम्मान के लिए यह सम्मान पाने वाले पूरे बहुत बदाई और शुब कामना देता हूं